अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मेरे पास OTG के रिगार्डिंग काफ़ी दिनों से कुछ रिक्वेस्ट आ रही थी कि OTG को OTG oven को किस तरीके से यूज़ किया जाता है, उसके ऊपर आप एक वीडियो बनाएं। तो मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। फाइनली आज मुझे टाइम मिला है तो मैं OTG oven के ऊपर एक वीडियो बनाने जा रही हूँ कि किस तरीके से इसको यूज़ किया जाता है। जिनके पास पहले से अवन है वो इसके बारे में जानते ही हैं, बट जो अभी प्लान कर रहे हैं या अभी ख़रीदा है तो उनको थोड़ा सा इसके बारे में देखना पड़ता है। तो उन्हीं के लिए मैं आज ये रिक्वेस्टेड वीडियो बनाने जा रही हूँ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम वीडियो शुरू करते हैं। मेरे पास बोरोसिल का थर्टी लीटर का अवन है, इसी के बारे में मैं आपको बताऊंगी। नॉर्मल यूज़ के लिए मेरे हिसाब से ये साइज़ बहुत अच्छा है। इसमें दो हीटिंग एलिमेंट्स नीचे होते हैं और दो इसी तरीके से ऊपर होते हैं, जैसा आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं। एक आपको यहाँ पर ये रोटेसरी सॉकेट मिलेगा, इसमें एक रोटेसरी रॉड आता है, उसको फिट किया जाता है, वो मैं अभी आपको लगाकर बताऊंगी। तीन टाइप के इसमें हमें नॉब्स मिलेंगे, टेम्परेचर, फंक्शन एंड टाइमर। सबसे पहले आता है टेम्परेचर। टेम्परेचर इसका 230 डिग्री सेल्सियस तक होता है। टिक्के के लिए मैं यहाँ पर 210 डिग्री सेल्सियस पर इसका टाइम सेलेक्ट करती हूँ और बेकिंग के लिए मैं करती हूँ हमेशा 180 डिग्री सेल्सियस। सेकंड नंबर पर आता है फंक्शन नोब, इसमें सिक्स फंक्शन मिलेंगे हमें। सबसे पहले होता है लोअर हीटिंग, सेकंड नंबर पर आता है lower upper plus fan, third number पर आता है upper heating plus fan, fourth number पर आता है upper lower heating, fifth number पर आता है upper heating plus rotisserie, six number पर आता है upper lower heating plus fan plus rotisserie. अब बेकिंग के लिए आप लोअर हीटिंग भी यूज कर सकते हैं, पर मैं upper lower heating plus fan ज़्यादा प्रेफर करती हूँ क्योंकि मुझे उसमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। या फिर आप कुछ टाइम लोअर हीटिंग रख के उसके बाद upper lower heating plus fan रख सकते हैं। Upper lower heating plus fan के साथ आपका केक ज़्यादा बेटर बनकर तैयार होगा। अगर आप ग्रिल कर रहे हैं तो उसके लिए भी upper lower heating plus fan रख सकते हैं, या फिर कुछ टाइम के लिए आप फ़ैन बंद कर सकते हैं।
और अब आती है रोटेसरी मोड की बात। जब आप हॉल चिकन बना रहे हैं तो upper lower heating plus fan plus rotisserie आपको यूज करना है, तभी आपका रोटेसरी रोटेट होगा, घूमेगा और उसमें आपका जो फुल चिकन है वो बनकर तैयार होगा। अभी आगे मैं बताती हूँ कि ये सभी फंक्शन किस तरीके से काम करेंगे। अवन के साथ ही आपको एक बेकिंग ट्रे मिलेगा यहाँ पर और साथ में मिलेगा ये ग्रिल। इन सब का अभी मैं यूज करके बताऊंगी किस तरीके से हम इनको इसमें यूज करेंगे। एक मिलेगा हमें इसमें एक क्रम ट्रे, इसको हम नीचे लगाएंगे, ये अवन को सेफ रखने का काम करेगा। ये एक हमें हैंडल मिलेगा, इसका यूज अभी हम देखेंगे। और ये है रोटेसरी रोड और इसके साथ ये दो फॉर्क मिलेंगे, इनको हम इसमें इस तरीके से एडजस्ट कर देंगे। स्क्रू की हेल्प से आप इनको लूज और टाइट करेंगे। इसी तरीके से हम दूसरा इधर डाल देंगे और इसको जितना आपको एडजस्ट करना है उतना कर सकते हैं। होल चिकन बनाने के काम आता है ये। इस तरीके से हम इसको चिकन को लगाएंगे जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं। और फिर अपने ज़रूरत के हिसाब से उसको एडजस्ट करके टाइट कर देंगे। अभी मैं आपको इसको लगाकर दिखाऊंगी। इसी तरीके से अवन में रोटेट होगा। एक मिलेगा हमें रोटेसरी हैंडल, इससे हम रोटेसरी को बाहर निकालेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर क्रम ट्रे का यूज़ देखेंगे कि किस तरीके से हम इसको नीचे लगाएंगे। और जैसा कि आप साइड में देख पा रहे हैं, टिक्का, टिक्के में से ऑयल गिरेगा, मसाला गिरेगा, वो सब इस क्रम ट्रे पे गिरेगा और हमारे अवन को सेफ रखेगा। और हम इसको बस हटाकर इसमें से वॉश कर लेंगे बाद में। यह ग्रिल है, इस पर हम इस तरीके से कोई भी टिन, केक टिन को रखकर केक बना सकते हैं। और हम इस पर चिकन टिक्का बनाएंगे जिस तरीके से अभी आपने वीडियो में देखा था। ये है बेकिंग ट्रे। बेकिंग ट्रे में हम इस तरीके से कुकी बना सकते हैं, चिकन ब्रेड बना सकते हैं। और ये है हैंडल, इस तरीके से इसको निकाल सकते हैं इससे, या फिर अगर आप हैंडल नहीं यूज करें तो इस तरीके से ग्लव्स यूज़ कर सकते हैं, ग्लव्स से निकाल सकते हैं इसको। तो ये ग्लव्स आप ख़रीद सकते हैं। यह है रोटेसरी जिसमें अभी हमने फॉर्क लगा कर इनको फिक्स किया है। इसको हम ये रोटेसरी सॉकेट में फिक्स कर देंगे इस तरीके से।
ये रोटेसरी हैंडल है, इसमें हम थोड़ा सा इसको उठाएंगे, साइड करेंगे और स्लाइड करके निकाल लेंगे। और अब रोटेसरी काम किस तरीके से करता है वो हम देख लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर रोटेसरी मोड ऑन कर दिया है। अभी आप देख पा रहे हैं किस तरीके से हमारा रोटेसरी काम कर रहा है। इसी तरीके से हम इसको चलाएंगे, इसमें चिकन हम लगा देंगे इस तरीके से, सेम जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं। और इस तरीके से घूमता हुआ चिकन इसमें पकेगा। इस तरीके से कुछ हमें टिन चाहिए केक बनाने के लिए। ये नॉर्मली हमारे घर में होते हैं या फिर आप ले सकते हैं इनको। ये यहाँ पर लॉफ्ट टिन है, इसमें आप ब्रेड बना सकते हैं या फिर जैसे मैंने बनाया टूटी फ्रूटी केक बना सकते हैं। इस तरीके से स्क्वायर टिन है, इसमें भी आप बना सकते हैं। इसमें बेकिंग के रिजल्ट बहुत ही अच्छे आते हैं। हम बहुत अच्छे अच्छे केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो भी मैंने वीडियो में बताया वो अच्छे से आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है, कुछ छूट गया है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर आप मेरे को Instagram और फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, share और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.